आतंक के आकाओं को मेरी आवाज सीधे सुनाई पड़ रही है।
इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र Modi साहब ने पाकिस्तान के लिए एक बड़ी ही सख्त धमकी भेजी है।
अगर इंडिया इमर्जिंग डेमोक्रेसी के तौर पे हमारे साथ नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं? कुछ भी नहीं हो सकता।
आपको बताएंगे भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र Modi ने कहा है कि पाकिस्तान ने अपनी तारीख से कुछ नहीं सीखा।
लेकिन भारत पाकिस्तान को ये लिबर्टी नहीं देता कि हाँ जी आपने आपसे बात करनी है।
उन्होंने एक तरीके से ये कह दिया है कि अब करके दिखाओ। Modi साहब की जो स्पीच का जो क्रक्स मुझे पता चला है <laughs> वो ये है कि उन्होंने कहा है कि हुन करके दिखाओ, अब करके दिखाओ।
ये है कि वो पाकिस्तान को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं।
But to convince the Indians, Indians को कन्विंस करना पड़ेगा।
Modi साहब का कहना था कि पाकिस्तान ने हिस्ट्री से कोई लेसन लर्न नहीं किया और अभी तक वही हरकतें जारी हैं।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, करगिल विजय दिवस के मौके पर प्राइम मिनिस्टर Modi जी की तरफ से एक डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में पाकिस्तान को सख्त चेतावनी भेज दी गई है, जिसमें प्राइम मिनिस्टर Modi जी ने यह कहा है कि तुमने पहले तो बहुत सारी गलतियां कर दी हैं, आपने करगिल वार करी भारत के साथ में, इसके अलावा आप जिस प्रकार से आतंकवाद फैलाते हो ये सब कर लिया, लेकिन अब टाइम बदल चुका है। अगर अब ऐसी हरकत कभी की ना तो फिर पाकिस्तान का अंजाम क्या होगा वो आप अच्छी तरीके से जानते हो। तो इसी के ऊपर Pakistani media का जो रिएक्शन आ रहा है मज़ेदार है। वीडियो पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
कारगिल मेमोरियल डे पर इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र Modi साहब ने पाकिस्तान के लिए एक बड़ी ही सख्त धमकी भेजी है, पाकिस्तान को वार्न किया है और जिन अल्फाज में पाकिस्तान को वार्निंग दी गई है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र Modi साहब की तरफ से, वो मैं आपको उन्हीं की आवाज़ में सुनवाऊंगी और उन्हीं के आवाज़ में, उन्हीं के अल्फाज में बताऊंगी भी। और सिर्फ यही नहीं, जैसा मैंने कहा कि आप अपनी सीट बेल्ट्स बांध लीजिए, ज़रा आज हम बात करेंगे कारगिल वॉर पर। बहुत सी बातें की जाती हैं, सबसे ज़्यादा बड़ी बात जो की जाती है जो कि पाकिस्तान की अपनी अथॉरिटीज़ करती हैं, और वो ये कहती हैं कि ये जनरल मुशर्रफ का पाकिस्तान का एक बिगेस्ट ब्लंडर था कारगिल वॉर। भारत इस दिन अपनी जीत मनाता है और जो उसने विक्ट्री हासिल की इस जंग में, उसको, उसके ऊपर वो दिन मनाते हुए आ, Modi साहब ने जो कहा है, उनका कहना ये था कि Pakistan has failed in all its nefarious attempts in the past, लेकिन पाकिस्तान ने तारीख से सबक हासिल नहीं किया। Modi साहब का कहना था कि पाकिस्तान ने हिस्ट्री से कोई लेसन लर्न नहीं किया और अभी तक वही हरकतें जारी हैं।
उन्होंने एक तरीके से ये कह दिया है कि अब करके दिखाओ। मोदी साहब की जो स्पीच का जो क्रक्स मुझे पता चला है <laughs> वो ये है कि उन्होंने कहा कि हुन करके दिखाओ, अब करके दिखाओ, आप बताते हैं तुम्हें। और साथ में उनका कहना था कि Pakistan has not learn anything from its history, it is trying to keep itself relevant with the help of terrorism and proxy war. और फिर उन्होंने कहा कि today I am speaking from a space, from a place where the masters of terror can hear my voice directly. I want to tell these patrons of terrorism that their nefarious intentions will never succeed. Our soldiers will crush terrorism with full force and enemy will be given a आप सोच सकते हैं, ठीक है, जो उन्होंने कहा कि दुश्मन को जो है वो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को बार-बार मुंह की खानी पड़ी। ये जो बात वो कर रहे थे वो उन्होंने बात की है जंगों की। देखिए पाकिस्तान के अंदर और जितने आप अथॉरिटीज़, स्कॉलर्स उठाकर आप उनसे जब भी बात करते हैं, आप जब किताबें पढ़ते हैं, पाकिस्तान के अपने अंदर की स्कॉलर्स की लिखी हुई किताबें, पाकिस्तान के अपने जनरल्स की लिखी हुई किताबें, अपने कर्नल्स की लिखी हुई किताबें, और ये मैं ऐसे ही नहीं कह रही, अभी आपको मैं बताऊंगी <laughs> कि कौन से कर्नल जनरल ने क्या कहा है। उन किताबों में ये बात कही जाती है कि ये जनरल मुशर्रफ ने जो कदम उठाया था और जो बिगेस्ट ब्लंडर किया था तारीख का, उसने बहुत नुकसान पहुंचाया है पाकिस्तान को। और कहा जाता है कि जितनी जंगें की हैं उसमें सब की सब भारत ने बड़ी एक शिकस्त फाश दी है और बड़ा नुकसान उठाना पड़ा है। लेकिन यहाँ तक कहा गया, अभी आपको बताऊंगी, यहाँ तक कहा गया कि 71 में जितना नुकसान हुआ था उससे भी ज़्यादा जानें इस कारगिल वॉर में गई हैं। ठीक है, ये मैं मेरे अल्फाज नहीं है, मेरे अल्फाज ही हैं, मैं बोल रही हूँ, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ कि जो आ, जितने भी शोबाई ज़िंदगी हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, उसमें जो लोग बात करते हैं, लोग कहते हैं, आ, लोगों से मेरी, मैं सिर्फ कोई आम लोगों की बात नहीं करी, अब तो खैर आम लोगों को भी बड़ी समझ और बूझ आ गई है, वो भी अब जंग के ख़िलाफ़ हैं। ने कहा कि जो सिक्सटी फाइव वॉर में हमने किया वही हमने कारगिल वॉर में भी वही रिपीट की, वही गलती हमने दोहराई। उस वक्त भी जो एडवेंचर किया गया था 65 में, उसके ऊपर हम कई बार बात कर चुके, जो इसके ऊपर एक्सपर्ट्स हैं उनसे भी कई बहुत बारहा बार बात कर चुके हैं हम उनके ऊपर, सब हिस्ट्री आपको मालूम है। तो मुशाहिद हुसैन ये कह रहे हैं कि जो वही गलती हमने दोहराई, हमने कहा कि हम ये एडवेंचर कर रहे हैं, हम तो इतना हिस्सा उनका ले लेंगे और वो कुछ नहीं कर पाएंगे, भारत कुछ नहीं कर पाएगा, उसका रिएक्शन बड़ा जो है वो होगा, तो कोई मसला नहीं है। लेकिन उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ जो हैं, बाद में उन्होंने इस चीज़ को सरेआम खुलेआम ये बात की है कई एक बार कि उनके साथ क्या किया गया। उन्होंने कहा कि जो उनको आउट किया गया, नवाज शरीफ को जो हुकूमत से निकाला गया, तो उसकी वजह ये थी कि मैंने ये कह दिया था कि भारत से जंग ना करो, और ये कारगिल एडवेंचर ना करो। मैंने इसकी मुखालफत की थी जनरल मुशर्रफ के सामने, इस वजह से मुझे निकाला गया। उन्होंने ये बात की है, मैं आपको सुनवाई देती हूँ। आज कोई भी बात मैं डॉक्यूमेंटेड उसके बगैर नहीं करूँगी, एविडेंस के बगैर। मैं आज हर बात डॉक्यूमेंटेड एविडेंस के साथ आपके सामने पेश करूँगी, आपको बताऊंगी ये कौन कह रहा है, कहाँ पर कह रहा है, किसने कहा है, और मैं आप तक वही पहुँचा रही हूँ।
पता लगना चाहिए कि 1993 में क्यों निकाला गया, मुझे पता लगना चाहिए कि 1999 में क्यों निकाला गया। और हमने अपना कहा कि हम ये कारगिल में लड़ाई नहीं होनी चाहिए थी, इसलिए निकाल दिया।
The conflict began.
तो उन्होंने कहा, साफ साफ कहा है। अच्छा, ये तो अभी आपको एक ही उन्होंने इतनी सी बात की, उन्होंने इसके ऊपर बारह बार बात की है।
तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने Pakistani media का रिएक्शन यहाँ पर आपने देखा है, देखिए प्राइम मिनिस्टर Modi जी ने जो है ना कई सारी बातों को लेकर पाकिस्तान को एक तरीके से आईना दिखाया है और करगिल वार के ऊपर उन्होंने बात की है, पाकिस्तान को एक तरीके से धमकी भी लगाई है कि आगे आने वाले समय में ऐसी हरकत कर मत देना वरना वो पाकिस्तान को बहुत भारी पड़ जाएगी। इसके अलावा भी प्राइम मिनिस्टर Modi जी ने कई सारी बातें की है जहां पर उन्होंने पाकिस्तान को आईना दिखाते हुए बताया है कि पाकिस्तान एक ऐसा देश है जो हिस्ट्री से कुछ भी नहीं सीखता है, लेसन बिल्कुल भी नहीं लेता है। जो गलतियां वो कर चुके हैं आगे भी वो वही गलतियां दोहरा रहे हैं, कंटिन्यूसली उसी के ऊपर चल रहे हैं। जबकि हम देखते हैं कि अगर कोई नेशन है उससे कोई गलती हो जाती है तो वो उससे लेसन लेते हैं, आगे वो गलती ना हो उस प्रकार से अपनी पॉलिसी बनाते हैं। लेकिन पाकिस्तान का यहाँ पर कुछ भी समझ में नहीं आता है। जिस प्रकार से पाकिस्तान बना है तब से लेकर अब तक इनकी एक ही पॉलिसी रही है कि भारत को किस प्रकार से डिस्टर्ब किया जाए, उसके लिए आप ये ना आतंकवादी अड्डे बनाते हैं, आतंकवादी भेजते हैं कश्मीर के अंदर। तो यही काम इनका कंटिन्यूसली चला आ रहा है और इसी से पाकिस्तान को सीख लेने की ज़रूरत है कि ये सब करके पाकिस्तान को मिला क्या, आखिरकार पाकिस्तान बर्बाद ही हुआ है, इसमें किसी भी प्रकार का कोई फ़ायदा पाकिस्तान को नहीं हुआ है। बाकी आपने पूरी वीडियो देखी है, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।